Hello friends, welcome back. Friend, जो आज का हमारा सेशन रहेगा इसमें हम gk of Jammu and Kashmir के इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस करने वाले हैं। वीडियो को अंतिम तक ज़रूर देखें और अपने फ्रेंडों में भी ज़रूर शेयर करें। चलिए आज के सेशन को अब हम स्टार्ट करते हैं। फर्स्ट क्वेश्चन क्या बात कर रहा है, जो सबसे बड़ा लार्जेस्ट टुलिप गार्डन है जम्मू एंड कश्मीर में वो कौन सी जगह पे लोकेटेड है? श्रीनगर, कुलगाम, पुलवामा, जाले। इसका आपका सही आंसर रहेगा option number A, Srinagar is the correct answer. जो एशिया लार्जेस्ट टुलिप गार्डन है वो लोकेटेड है श्रीनगर में। ऑप्शन नंबर ए इसका करेक्ट आंसर रहेगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। Jammu and Kashmir has how many district? Jammu and Kashmir में कितनी डिस्ट्रिक्ट्स हैं? 16, 18, 19, 20। इसका आप सही और करेक्ट आंसर बताओगे क्वेश्चन नंबर 2 का। There are 20 districts in the Jammu and Kashmir. चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। आप भी साथ साथ में करते रहें और अपना स्कोर बताते रहें आपके इनमें से कितने क्वेश्चन सही हो रहे हैं। आज जो सेशन रहेगा इसमें हम gk of Jammu and Kashmir के इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस डिस्कस करने वाले हैं। In which year Doda become a separate district of Jammu and Kashmir? जो डोडा डिस्ट्रिक्ट है वो कब सेपरेट डिस्ट्रिक्ट बनी थी जम्मू एंड कश्मीर की? 1948, 2000, 2005, 2009। इन तीन में आपका सही आंसर रहेगा option number A 1948 is the correct answer. चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। Which is the largest district of Jammu region are? Jammu region की जो सबसे बड़ी लार्जेस्ट डिस्ट्रिक्ट है वो कौन सी है? कठुआ, राजौरी, डोडा या रियासी। इन चार ऑप्शन में आपने बताना है जो सबसे बड़ी डिस्ट्रिक्ट है जम्मू रीजन की वो कौन सी है। इसका आपका सही रहेगा ऑप्शन नंबर सी, यानी कि Doda district is the largest district of Jammu region. चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। जो हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन इसका रहेगा, blanket of which place of Doda district are famous in Jammu and Kashmir? यानी कि जो ब्लैंकेट है वो किस डिस्ट्रिक्ट के सबसे ज़्यादा फेमस हैं जो डोडा डिस्ट्रिक्ट है। घन-, भद्रवाह दिया हुआ है, ठाटरी, गंदो या बलेसा। इन चार ऑप्शनों में आपका जो सही और करेक्ट आंसर रहेगा वो रहेगा आपका ऑप्शन नंबर ए, यानी कि भद्रवाह इज द जो प्लेस है ब्लैंकेट के लिए वो सही माना जाता है। ठीक है, इसका आपका ऑप्शन नंबर ए करेक्ट इसका रहेगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करें। Which city of Jammu and Kashmir is known as the city of temples? किस सिटी ऑफ जम्मू को हम सिटी ऑफ टेम्पल्स बोलते हैं? कठुआ, जम्मू, श्रीनगर या बारामूला। इसका आपने आंसर बताना है। ठीक है, कठुआ, जम्मू, कठुआ, जम्मू, श्रीनगर या Baramulla. City of temple friends हम बोलते हैं, इसका रहेगा आपका ऑप्शन नंबर बी, यानी कि Jammu is known as the city of temples. ठीक है, इस क्वेश्चन में आपको डाउट हो सकता है, तो इसका लार्जेस्ट डिस्ट्रिक्ट तो ऐसे तो हमारा किश्तवाड़ रहता है, लेकिन जो इन ऑप्शनों में दिया हुआ है वो डोडा रहेगा।
चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। Which district is the most populous of Jammu and Kashmir? इनमें से कौन सी डिस्ट्रिक्ट है जम्मू एंड कश्मीर की वो सबसे पॉपुलस है, यानी कि सबसे ज़्यादा उधर पॉपुलेशन है? श्रीनगर, बारामूला, शोपियान या जम्मू। इधर आपका जो क्वेश्चन नंबर सेवन है इसका आपका सही और करेक्ट आंसर रहेगा ऑप्शन नंबर डी, यानी कि Jammu is the most populous district of Jammu and Kashmir. चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन जो हमारा आज का रहेगा, Buddha Amarnath is located in which district of Jammu and Kashmir? जो बुढ़ा अमरनाथ है वो जम्मू एंड कश्मीर की कौन सी डिस्ट्रिक्ट में लोकेटेड है? रियासी, पुंछ, जम्मू या रामबन। एट्थ क्वेश्चन का आपका सही रहेगा ऑप्शन नंबर बी, यानी कि Poonch is the correct answer इसका रहेगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। Which district is known as the gateway of Jammu and Kashmir? Jammu and Kashmir किसको, जम्मू एंड कश्मीर का गेटवे हम इनमें से कौन सी डिस्ट्रिक्ट को बोलते हैं? कठुआ, जम्मू, रामबन या उधमपुर। इसका सही और करेक्ट आंसर रहेगा आपका option number A, Kathua is known as the gateway of Jammu and Kashmir. Option number A is the correct answer. चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। इसके रिगार्डिंग बात कर दूं आपसे, सबसे पहले आपका जो ट्यूसडे मंगलवार होगा उस दिन आपका जो क्या होगा मॉक टेस्ट कराया जाएगा। आपका हंड्रेड मार्क्स का मॉक टेस्ट होगा और आपका जो मार्क्स होंगे वो आप ही डिसाइड, नेगेटिव मार्किंग के साथ आपके मार्क्स रहेंगे। हंड्रेड एक्स हंड्रेड नंबर का आपका जो मॉक टेस्ट वो कंडक्ट कराया जाएगा, जिसमें आपको ट्वेंटी मार्क्स की इंग्लिश होगी, ट्वेंटी मार्क्स का आपका मैथ होगा, ट्वेंटी मार्क्स की रीजनिंग होगी और फोर्टी मार्क्स का आपका जीके होगा। gk of Jammu and Kashmir में इसी के इसी में रहेगा। और जीके जो बाकी स्टैटिक जीके रहता है, gk ऑफ इंडिया रहता है, करंट अफेयर, सब क्वेश्चन इसमें इंक्लूड होंगे। हंड्रेड मार्क्स का आपको एक कंप्लीट जो मॉक टेस्ट है वो ट्यूसडे को आपको मिल जाएगा, ठीक है। और आपके जो डेली के बेसिस है वो आपको डेली के बेसिस पे क्लासेस मिल रही हैं। इंग्लिश की बात करूँ वो आपको सुबह आठ बजे के बेसिस पे मिल जाती है, उसके कंप्लीट आपके जो सेशंस चलाए जा रहे हैं। उसके बाद मैथ की बात करूँ आपको दोपहर को दो और तीन बजे के बीच मिल जाता है। उसके बाद जीके आपको डेली के बेसिस पे शाम को आठ बजे मिल जाती है। और आपको जो जीके और इंग्लिश की पीडीएफ होती है उसका लिंक डिस्क्रिप्शन में मिल जाता है टेलीग्राम का। अगर टेलीग्राम आपसे लिंक से नहीं ज्वाइन हो रहा हो तो आप Hrithik shama वहाँ पे सर्च कर सकते हो तो आपको मिल जाएगा। चलिए जो हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है इन्हें हम जल्दी से लगाएं। Which district is known as the land of saffron and sapphire? Land of saffron and sapphire इनमें से हम किसको बोलते हैं? किश्तवाड़, डोडा, रियासी या सांबा। इन चार में आपका जो सही और करेक्ट आंसर रहेगा option number A, Kishtwar is known as the land of the sapphire and land of saffron. Option number A is the correct answer. चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन जो हमारा रहेगा, which district is known as the mini Kashmir? इनमें से मिनी कश्मीर हम कौन से डिस्ट्रिक्ट को बोलते हैं? आपका जो इधर ऑप्शन नंबर क्या आना था, भद्रवाह आना था, यानी कि डोडा डिस्ट्रिक्ट में हम जो भद्रवाह आता है उसको, उसमें आपका जो भद्रवाह है उसको हम मिनी कश्मीर के नाम से बोलते हैं, ठीक है। आपका ऑप्शन नंबर जो इधर कोई भी नहीं है लेकिन डोडा डिस्ट्रिक्ट का रहेगा, उसको आप करेक्ट कर सकते हो। चलिए हमारा जो नेक्स्ट क्वेश्चन रहेगा, Pani is a famous hot water sulphur spring is located in which district of Jammu and Kashmir. जो तत्ता एन पानी है वो कौन सा स्प्रिंग है? सल्फर स्प्रिंग है। वो जम्मू एंड कश्मीर में कौन सी डिस्ट्रिक्ट में लोकेटेड है? इधर आपको दिया हुआ है राजौरी, पुंछ, रामबन या बारामूला इसका आंसर रहेगा। इसका आपका रहेगा option number A Rajouri is the correct answer इसका रहेगा। Reasi district got the status of district in which year. जो रियासी डिस्ट्रिक्ट है उसको जो डिस्ट्रिक्ट का दर्जा कब दिया गया था? 1947, 1960, 2000 या 2007। जो आपका इसका सही आंसर रहेगा ऑप्शन नंबर डी, यानी कि 2007 में जो रियासी को डिस्ट्रिक्ट का दर्जा दिया गया था। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। Ramban district was carved out of which erstwhile district of the Jammu and Kashmir. जो रामबन डिस्ट्रिक्ट फॉर्म हुआ है वो कौन सी डिस्ट्रिक्ट से कार्व आउट किया हुआ है? डोडा, किश्तवाड़, उधमपुर या श्रीनगर। इसका आपका सही रहेगा option number A Doda is the correct answer इसका रहेगा। ठीक है, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। Which district known as the land of Devika and land of Baulis. Land of Devika और लैंड ऑफ बोलिस हम इनमें से किन सी डिस्ट्रिक्ट को बोलते हैं? सांबा, उधमपुर, रामबन या कठुआ। इसका आपका सही आंसर रहेगा जो आपका ऑप्शन नंबर क्या रहेगा बी, यानी कि Udhampur is the correct answer इसका रहेगा। ठीक है, और इनकी जो आंसर की होगी वो भी इसके साथ आपको मिल जाएगी, विद पीडीएफ भी इसकी आपको मिल जाएगी। आप पीडीएफ में भी अपने स्कोर जो चेक कर सकते हो और अपना स्कोर बताएं आपके कितने क्वेश्चन सही हो रहे हैं। अगर आप चैनल से फर्स्ट टाइम जुड़े हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर दें। अगर आपको इसके रिगार्डिंग कोई डाउट, कोई सुजेशन होगा तो कमेंट बॉक्स में ज़रूर पूछिए। इस वीडियो में बस इतना ही।